प्यारे विद्यार्थियों, नमस्कार। मैं डॉक्टर विजय कुमार चावला, राजकीय मॉडल संस्कृति वरिष्ठ माध्यमिक विद्यालय क्योड़क, जिला कैथल में हिंदी प्राध्यापक के पद पर कार्यरत हूँ। विद्यार्थियों, आज की प्रस्तुति में आपका हार्दिक स्वागत है। विद्यार्थियों, आज मैं आपके समक्ष कक्षा आठवीं की हिंदी की पाठ्य पुस्तक वसंत भाग तीन में संकलित पाठ सोलह, पानी की कहानी की प्रस्तुति देने के लिए उपस्थित हुआ हूँ। विद्यार्थियों, पानी की कहानी एक निबंध है जो कि लेखक रामचंद्र तिवारी द्वारा रचित है। विद्यार्थियों, इस प्रस्तुति को आप ध्यान से देखना तथा सुनना, क्योंकि प्रस्तुति के अंत में आपके स्व आकलन हेतु पुनरावृत्ति प्रश्न भी रखे गए हैं। आओ प्रस्तुति की ओर आपको ले चलता हूँ। आज की प्रस्तुति के उद्देश्य। इस प्रस्तुति के अंत तक आप समझ पाएंगे पानी की कहानी पाठ का सार, पाठ में प्रयुक्त कठिन शब्दों के अर्थ, पाठ के गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या, पाठ में आए विभिन्न व्याकरणिक बिंदुओं का उदाहरण सहित वर्णन तथा पानी की कहानी पाठ का मूल भाव। सर्वप्रथम मैं आपके समक्ष पानी की कहानी पाठ का सार प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। ध्यान से सुनें। पानी की कहानी पाठ में लेखक श्री रामचंद्र तिवारी ने ओस की एक बूंद के विषय में बताया है कि वह किस प्रकार बनी तथा सूर्य उदय होने पर वह किस प्रकार भाप बनकर उड़ जाती है। लेखक ने इस वैज्ञानिक तथ्य को कल्पना का सहारा लेकर तथा एक कहानी में पिरोकर अत्यंत रोचक ढंग से प्रस्तुत किया है। लेखक आगे बढ़ ही रहा था कि बेर की झाड़ी पर से मोती सी एक बूंद उसके हाथ पर आ गिरी। आप दृश्य में देख भी पा रहे हैं कि किस प्रकार ओस की बूंद उसके हाथ पर आ गिरी है। कुछ ही देर बाद बूंद के दो भाग हो गए। वे दोनों हिल हिल कर स्वर उत्पन्न करने लगे। तभी अचानक एक आवाज़ आई, सुनो सुनो। इस आवाज़ के फिर से आने पर लेखक से रहा नहीं गया। उसने पूछा कि तुम कौन हो? विद्यार्थियों, यहाँ हिल हिल पुनरुक्त शब्द हैं, जिसका बखूबी प्रयोग लेखक द्वारा किया गया है। आगे सुनिए। ओस की बूंद प्रसन्नतापूर्वक बोली, मैं ओस हूँ। लोग मुझे पानी कहते हैं। कुछ लोग मुझे जल भी कहते हैं। ओस की बूंद अपनी आत्मकथा सुनाते हुए आगे कहती है, मैं बेर के पेड़ से आई हूँ। लेखक को उसकी बात पर विश्वास नहीं हुआ, इसलिए उसने उसे झूठी कहा और पूछा, क्या कभी बेर के पेड़ से पानी का फवारा निकलता है? इस पर ओस की बूंद ने लेखक को विश्वास दिलवाने के लिए पानी की पूरी कहानी सुनाई। वह बोली, पृथ्वी से असंख्य जल कणों को पेड़ बलपूर्वक छीन लेते हैं। पेड़ को बड़ा करने में असंख्य जल कण अपना जीवन नष्ट कर देते हैं। वह आगे बोली, मैं तो भूमि के प्रमुख खनिजों को अपने शरीर में मिलाकर प्रसन्नतापूर्वक विचरण कर रही थी कि दुर्भाग्यवश एक रोए से मेरा शरीर स्पर्श कर गया और उसने मुझे पकड़कर अपनी ओर खींच लिया। मुझे कोठरी में बंद कर दिया गया। वहाँ मुझे ऐसा अनुभव हुआ कि मानो मुझे कोई पीछे से धक्का दे रहा था। एक और बूंद मेरा हाथ पकड़े मुझे ऊपर की ओर खींच रही थी। मैं इन दोनों के बीच में पिस रही थी।
अब बूंद अपने जीवन की विचित्र घटनाओं का वृत्तांत सुनाते हुए बताती है कि मेरे पुरखे अर्थात पूर्वज हद्रजन अर्थात हाइड्रोजन और ओषजन अर्थात ऑक्सीजन नामक दो गैसें सूर्यमंडल में लपटों के रूप में विद्यमान थीं। एक बूंद आगे बोली, मेरा जन्म अरबों वर्ष पूर्व हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की रासायनिक क्रिया के फलस्वरूप हुआ था। अर्थात इन गैसों की रासायनिक प्रक्रिया के कारण पानी की उत्पत्ति हुई। हम विज्ञान में पढ़ते भी हैं कि हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की रासायनिक क्रिया के परिणाम स्वरूप ही पानी की उत्पत्ति होती है। विद्यार्थियों, मेरे चारों ओर मेरे असंख्य साथी बर्फ़ के रूप में पड़े हुए थे, यह बूंद कह रही है। उन पर जब सूर्य की किरणें पड़ती तो उनका सौंदर्य निखर उठता था। वह वास्तव में सुखमय समय था। फिर आगे बूंद कहने लगी कि मैं कई मास तक समुद्र में घूमती रही। एक दिन अचानक वहाँ मेरी भेंट गर्म जलधारा से हुई। फलस्वरूप मैं पिघल गई तथा पानी बनकर समुद्र में मिल गई। आरंभ में तो सागर का खारा पानी मुझे जरा भी अच्छा नहीं लगा। धीरे धीरे मुझे वह रास आने लगा। फिर मैंने समुद्र की गहराई में जाना आरंभ कर दिया। समुद्र के नीचे की दुनिया को देखकर मैं बहुत हैरान थी। मैंने मार्ग में विचित्र विचित्र समुद्री जीवों को देखा। वहाँ एक ऐसा जीव भी था, मानो कोई लालटेन लेकर घूम रहा हो। वास्तव में यह एक विचित्र चमकने वाली मछली थी। इसके शरीर से एक अनुपम चमक निकल रही थी। वहाँ का दृश्य बहुत बड़ा था, जिसे देखने में मुझे कई वर्ष लग गए थे।
जहाँ मैं थी, वहाँ मेरे ऊपर लगभग तीन किलोमीटर पानी की मोटी तह थी। मेरा ऊपर लौटना कोई सरल कार्य नहीं था। विद्यार्थियों, आप दृश्य देख भी पा रहे हैं कि दूसरे दृश्य में आपको मछलियाँ नज़र आ रही हैं। फिर एक दिन ऐसा स्थान आया जहाँ पृथ्वी का गर्भ रह रहकर हिल रहा था। एक बड़े ज़ोर का धमाका लगा। उन्हें बड़ी तेज़ी से बाहर फेंक दिया गया। किन्हें? बूंद को। यह दृश्य भी बहुत आकर्षक एवं रोचक था। ऊपर पहुँचने पर हमें भाप का एक बहुत बड़ा दल मिला। यहाँ पर हमें हमारी पुरानी सहेली आंधी भी मिली। आंधी कौन है? बूंद की पुरानी सहेली। वह हमें अपने शरीर पर लाद कर आकाश में कई दिन तक विचरण कराती रही। भाप के जल कणों के कारण हमारा भार पहले की अपेक्षा बढ़ गया था, इसलिए हम लोग नीचे आ गिरे। हमारे प्रहारों से पत्थर टूट टूट कर खंड खंड हो गए। यहाँ टूट टूट कर में टूट टूट पुनरुक्त शब्द है तथा खंड खंड में भी खंड खंड पुनरुक्त शब्द है। आगे बूंद कहने लगी, इतनी सारी रेत जो दिखाई दे रही थी उसे हम लोगों ने ही चबा चबा कर बनाया है। आपको दृश्य में दिखाया भी गया है किस प्रकार रेत नदी के किनारे एकत्रित की गई है, जिन्हें बूंद के द्वारा चबा चबा कर बनाया गया है। समतल भूमि देखने की लालसा में मैं एक छोटी धारा में मिल गई। दूसरे दृश्य में आप धारा भी देख पा रहे हैं। नदी के साथ बिताए वे दिन बहुत ही सुख देने वाले थे। हम लोग कभी भूमि को काटते तो कभी वृक्षों की जड़ों को खोखला करके उन्हें गिरा देते। एक दिन मैं एक मोटे नल के भीतर खींच ली गई।
कई दिन तक मैं नल के भीतर ही घूमती रही। सौभाग्य से एक दिन मैं नल के टूटे हुए भाग से बाहर निकल आई। तब घूमते घूमते मैं इस बेल के वृक्ष के पास पहुँच गई। इतना कहकर वह रुक गई। बस, मैंने कहा, अब मैं तुम्हारे पास भी नहीं ठहर सकती, क्योंकि सूर्य निकल आया है। तुम मुझे रोक भी नहीं सकते। उस समय ओस की बूंद धीरे धीरे मेरी आँखों से ओझल हो गई। विद्यार्थियों, यहाँ घूमते घूमते तथा धीरे धीरे पुनरुक्त शब्द हैं, जिनका लेखक ने बखूबी प्रयोग किया है। अब मैं आपके समक्ष पाठ में आए कठिन शब्दों के अर्थ प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। ध्यान से सुनिए। आश्चर्य। आश्चर्य शब्द का अर्थ है हैरानी। एकाएक। एकाएक का अर्थ है अचानक। घृणा। घृणा का अर्थ है नफरत। उत्सुकता। उत्सुकता का अर्थ है व्याकुलता। रोए। रोए का अर्थ है हाथ पैरों पर निकलने वाले बाल। सांसद। सांसद का अर्थ है कठिनाई में पड़ना। हद्रजन। हद्रजन का अर्थ है हाइड्रोजन तथा ओषजन का अर्थ है ऑक्सीजन। आगे ध्यान से सुनिए। पुरखे। पुरखे शब्द का अर्थ है पूर्वज। नाना प्रकार। नाना प्रकार का अर्थ है कई प्रकार के। पिंड। पिंड का अर्थ है ग्रह। आकार। आकार का अर्थ है रूप। आकर्षण। आकर्षण का अर्थ है खिंचाव। वर्णातीत। वर्णनातीत का अर्थ है जिसका वर्णन न किया जा सके। कमर कसना, यह मुहावरा है जिसका अर्थ है तैयार होना। चमक। चमक का अर्थ है रोशनी। ठिगने। ठिगने शब्द का अर्थ है छोटे कद वाले। असह्य, जिसे सहन न किया जा सके। यह वाक्यांश के लिए एक शब्द का एक उदाहरण है। सम्मति, इसका अर्थ है सलाह अर्थात इच्छा। उत्साही उत्साही का अर्थ है हिम्मत वाले। स्वच्छंद स्वच्छंद शब्द का अर्थ है स्वतंत्र अर्थात आज़ाद। शिखर शिखर शब्द का अर्थ है चोटी। प्रहार प्रहार शब्द का अर्थ है चोट करना या आक्रमण करना। समतल शब्द का अर्थ है मैदानी। सरिता का अर्थ है नदी। दिवस का अर्थ है दिन। न्योता न्योता का अर्थ है बुलावा। आँखों से ओझल होना, यह एक मुहावरा है जिसका अर्थ है नज़र से दूर जाना। तो विद्यार्थियों, ये थे पानी की कहानी निबंध में आए कठिन शब्दों के अर्थ। अब मैं आपके समक्ष गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। विद्यार्थियों, गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या किस प्रकार की जाती है, इसे ध्यान से देखना तथा सुनना। अब मैं आपके समक्ष पानी की कहानी निबंध में आए एक गद्यांश को पढ़कर सुना रहा हूँ। इसके उपरांत इसकी सप्रसंग व्याख्या किस प्रकार की जाती है, उसका प्रारूप मैं आपको समझाऊँगा। ध्यान से गद्यांश को सुने। मैं आगे बढ़ा ही था कि बेर की झाड़ी पर से मोती सी एक बूंद मेरे हाथ पर आ पड़ी। मेरे आश्चर्य का ठिकाना ना रहा। जब मैंने देखा कि ओस की बूंद मेरी कलाई पर से सरक कर हथेली पर आ गई, मेरी दृष्टि पड़ते ही वह ठहर गई। थोड़ी देर में मुझे सितार के तारों की सी झंकार सुनाई देने लगी। मैंने सोचा कि कोई बजा रहा होगा। चारों ओर देखा, कोई नहीं। फिर अनुभव हुआ कि यह स्वर मेरी हथेली से निकल रहा है। ध्यान से देखने पर मालूम हुआ कि बूंद के दो कण हो गए हैं और वे दोनों हिल हिल कर यह स्वर उत्पन्न कर रहे हैं, मानो बोल रहे हों।
अब आप देखिए कि गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या किस प्रकार की जाती है। सबसे पहले विद्यार्थियों, हमें गद्यांश का प्रसंग लिखना होता है। प्रसंग का प्रारूप इस प्रकार होता है। प्रस्तुत गद्यांश हमारी हिंदी की पाठ्यपुस्तक वसंत भाग तीन में संकलित पानी की कहानी नामक पाठ में से लिया गया है। इसके लेखक श्री रामचंद्र तिवारी हैं। इस पाठ में लेखक ने पानी के इतिहास का सुंदर शब्दों में वर्णन किया है। प्रस्तुत पंक्तियों में ओस की बूंद के विषय में बताया गया है। लेखक कहना चाहता है कि यह प्रसंग का प्रारूप है। प्रसंग में हमें पाठ्यपुस्तक का नाम, पाठ का नाम तथा लेखक या लेखिका का नाम लिखना होता है। इसके उपरांत पाठ के मूल भाव को प्रस्तुत करना होता है और उसके उपरांत लेखक या लेखिका गद्यांश में क्या कहना चाहता है या क्या क्या कहना चाहती है, यह लिखते हुए हमें व्याख्या की ओर बढ़ना होता है। तो व्याख्या, यहाँ लेखक क्या कहना चाहता है, ध्यान से सुनिए। लेखक कहते हैं कि किसी काम से वह रास्ते पर जा रहे थे कि बेर की झाड़ी पर से मोती सी एक बूंद लेखक के हाथों पर आ पड़ी। तो जब लेखक ने देखा कि ओस की बूंद उनकी कलाई पर आकर गिर गई है और कलाई से सरक कर हथेली पर आ गई है, तो ओस की इस बूंद को देखकर वो हैरान हो उठे कि कोई बूंद पेड़ पर से आकर उनके हाथ पर कैसे गिर सकती है। यह जानने के लिए उनकी जिज्ञासा जाग उठी। जैसे ही लेखक की नज़र ओस की बूंद पर पड़ी, वह ठहर गई। थोड़ी देर में लेखक को सितार के तारों की तरह कुछ संगीत सा सुनाई देने लगा। लेखक ने सोचा कि कोई सितार बजा रहा होगा। उन्होंने चारों ओर देखा, पर वहाँ कोई नहीं था जो सितार बजा रहा हो।
लेखक को यह एहसास हुआ कि यह आवाज़ उन्हीं की हथेली से निकल रही है। ध्यान से देखने पर लेखक को मालूम हुआ कि जो उनकी हथेली पर एक बूंद गिरी थी, अब वह दो हिस्सों में बंट गई थी और वे दोनों हिल हिल कर ऐसी आवाज़ पैदा कर रही थी, ऐसा लग रहा था दोनों बूंदें आपस में बातचीत कर रही हों। विशेष विद्यार्थियों, प्रसंग के उपरांत हमने व्याख्या लिखी। अब इस गद्यांश में विशेष बातें जो जो हैं उनका हम यहाँ ज़िक्र करेंगे। पहला, प्रस्तुत पंक्तियों में लेखक ने अपनी हथेली पर गिरी बूंद का वर्णन किया है। ये इसका मूल भाव है। भाषा भाषा कैसी है? सरल एवं भावानुकूल है। लेखक के द्वारा आत्मकथात्मक शैली का प्रयोग जिस प्रकार किया गया है, वह देखते ही बनता है। कारकों का सटीक प्रयोग हुआ है। विराम चिन्हों का प्रयोग देखने योग्य है। शब्द योजना सार्थक है। विकारी शब्दों का तथा अविकारी शब्दों का प्रयोग दर्शनीय है। और सातवीं विशेषता विद्यार्थियों, इस गद्यांश में मिश्रित वाक्य का प्रयोग देखते ही बनता है। तो ये थी गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या का एक नमूना या प्रारूप। पाठ के सभी गद्यांशों की सप्रसंग व्याख्या यहाँ समझाना बहुत मुश्किल है, इसलिए मैंने एक प्रारूप आपके समक्ष रखा है। इसी प्रकार आप पाठ में आए अन्य गद्यांशों की सब प्रसंग व्याख्या कर सकते हैं। तो विद्यार्थियों, अब मैं आपके समक्ष पाठ में आए विभिन्न व्याकरणिक बिंदुओं को स्पष्ट करने जा रहा हूँ। ध्यान से सुनना। पहला व्याकरणिक बिंदु है आपके समक्ष मुहावरा। विद्यार्थियों, ध्यान से सुनिए। ऐसा वाक्यांश जो अपने साधारण अर्थ को छोड़कर किसी विशेष अर्थ को व्यक्त करे, मुहावरा कहलाता है। जैसे आँखों से ओझल होना, कमर कसना, जान में जान आना, ये सभी मुहावरों के उदाहरण हैं।
दूसरा व्याकरणिक बिंदु है कारक। कारक वह व्याकरणिक कोटि है जो वाक्य में आए संज्ञा आदि शब्दों का क्रिया के साथ संबंध बताती है। जैसे पानी की कहानी निबंध में आए उदाहरण को मैं आपके समक्ष प्रस्तुत कर रहा हूँ। हम बड़ी तेज़ी से बाहर फेंक दिए गए। बूंद ने कहा, हम बड़ी तेज़ी से बाहर फेंक दिए गए। इस वाक्य में तेज़ी से अपादान कारक है। मैं प्रतिक्षण उसमें से निकल भागने की चेष्टा में लगी रहती थी। यह भी कथन एक बूंद ने कहा, ओस की बूंद ने। इस वाक्य में मैं कर्ता कारक है। विद्यार्थियों, हिंदी व्याकरण में कारक के आठ भेद माने गए हैं। तीसरा व्याकरणिक बिंदु है पुनरुक्त शब्द। मैंने पाठ का सार समझाते हुए आपके समक्ष अनेकों उदाहरण रखे थे। अब मैं आपके समक्ष पुनरुक्त शब्द की परिभाषा रखने जा रहा हूँ। ध्यान से सुनिए। जब कोई एक शब्द एक ही साथ दो बार प्रयुक्त होता है, तब उसे पुनरुक्त शब्द कहते हैं। जैसे ज्यों ज्यों, कभी कभी, छोटी छोटी। इसके अतिरिक्त धीरे धीरे, घूम घूम, टूट टूट तथा खंड खंड। ये सभी पुनरुक्त शब्द पानी की कहानी पाठ में आए हैं। लेखक ने इनके माध्यम से विचारों में चमत्कार लाने का एक सुंदर प्रयास किया है। इससे भाषिक सौंदर्य में अभिवृद्धि हुई है। अब मैं आपके समक्ष अन्य व्याकरणिक बिंदु वाक्यांश के लिए एक शब्द रखने जा रहा हूँ। ध्यान से सुनिए। ये वे शब्द होते हैं जो एक वाक्यांश का अर्थ देते हैं। जैसे जिसकी आत्मा महान हो, उसे कहते हैं महात्मा। तो यहाँ वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या हुआ? महात्मा। अन्य शब्दों में विस्तृत भावों व विचारों को कम शब्दों में व्यक्त करने के लिए इनका प्रयोग किया जाता है।
उदाहरण, जिसे सहन न किया जा सके, असह्य। जिसका वर्णन न किया जा सके, वर्णनातीत। ये दोनों उदाहरण आपके पाठ्यपुस्तक में संकलित पानी की कहानी पाठ से लिए गए हैं। विद्यार्थियों, विभिन्न व्याकरणिक पहलुओं का अध्ययन करने के उपरांत आओ जानें पानी की कहानी निबंध का मूल भाव क्या है। लेखक रामचंद्र तिवारी ने इस लेख में ओस की बूंद को जरिया बनाया है कि किस तरह से पानी का रूप होता है, उसकी किस तरह से रचना होती है, उनमें कौन-कौन से तत्व शामिल होते हैं, यही सब पाठ में बताया गया है। इसके अतिरिक्त लेखक ने हमें बताना चाहा है कि पानी के जीवन का एक चक्र होता है। समुद्र का पानी सूर्य की किरणों से गर्म होकर भाप बनता है और भाप बादल बन जाता है। किस तरह से पानी सूर्य की गर्मी के कारण वाष्प बन गया, फिर बादल बन गया। बादल के अंदर जब पानी ज़्यादा मात्रा में इकट्ठा हो जाता है तो फिर वह वर्षा बनकर धरती पर बरस पड़ता है। लेखक रामचंद्र तिवारी जी ने पाठकों को यही बताना चाहा है। सारांश। विद्यार्थियों, आज की इस प्रस्तुति को देखने के बाद मेरे अनुसार आपने यह समझ लिया होगा कि पानी की कहानी का पाठ का सार क्या है, पाठ में प्रयुक्त कठिन शब्दों के अर्थ क्या हैं, पाठ के गद्यांश की सप्रसंग व्याख्या किस प्रकार की जाती है, पाठ में आए व्याकरणिक बिंदुओं का उदाहरण सहित वर्णन, यह भी आपको समझ आ गया होगा। तथा अंत में पानी की कहानी निबंध लिखने के पीछे लेखक का मूल भाव क्या रहा, क्यों उन्होंने इस निबंध की रचना की, यह आप भली भांति समझ गए होंगे। तो आओ अब मैं आपको आपके स्व आकलन हेतु पुनरावर्ती प्रश्न की ओर ले चलता हूँ।
पहला प्रश्न है आपके समक्ष, ध्यान से सुनिए। पानी की कहानी निबंध के लेखक का क्या नाम है? ऑप्शन है रामचंद्र शुक्ल, रामचंद्र तिवारी, निर्मल वर्मा या रामचंद्र वर्मा। सोच समझकर अपना उत्तर दीजिए। पानी की कहानी निबंध के लेखक का क्या नाम है? तो इसका नाम है, लेखक का नाम है रामचंद्र तिवारी। विद्यार्थियों, दूसरा बहुविकल्पीय प्रश्न है आपके समक्ष, ध्यान से सुनिए तथा फिर इसका उत्तर दीजिए। बूंद पत्ते पर बैठकर किसकी प्रतीक्षा कर रही थी? लेखक की, चंद्रमा की, सूर्य की या बादल की? तो इसका उत्तर क्या है विद्यार्थियों? सूर्य की। विद्यार्थियों, निम्नलिखित वाक्यों को पूरा करें, ध्यान से सुनिए। मैं डैश के पेड़ से आई हूँ, आम के या बेर के? तो क्या आएगा इसमें? बेर के पेड़ से आई हूँ। दूसरा वाक्य सुनिए। मेरे चारों ओर मेरे असंख्य साथी डैश के रूप में पड़े हुए थे, आग के रूप में या बर्फ के रूप में? तो क्या उत्तर है इसका विद्यार्थियों? बर्फ के रूप में। तीसरा वाक्य है, सूर्य में अब गैस डैश के रूप में विद्यमान है, पानी के रूप में या लपटों के रूप में? तो इसका उत्तर क्या है? इसका उत्तर है लपटों के रूप में। चौथा वाक्य आपके समक्ष, रोए ने बूंद को एक डैश में बंद कर दिया था, कोठरी में या जेल में? तो इसका उत्तर है कोठरी में। और अंतिम वाक्य, उथल पुथल में डैश समास है, द्विगु या द्वंद्व? तो विद्यार्थियों, इसमें कौन सा समास है? इसमें है द्वंद्व, उथल और पुथल।
अब आपके समक्ष स्व आकलन हेतु अंतिम पुनरावृत्ति गतिविधि प्रस्तुत करने जा रहा हूँ। ध्यान से सुनिए। इसमें आपने निम्नलिखित वाक्यों में सही गलत का चयन करते हुए आपने बताना है, सही है यह कथन या गलत। तो पहला कथन है आपके समक्ष, ओस की बूंद को वृक्षों से घृणा थी। ये सही है या गलत? तो विद्यार्थियों, यह कथन सही है। दूसरा कथन है, ओस की बूंद की पुरानी सहेली वायु थी। यह कथन सही है या गलत? यह कथन गलत है। उसकी पुरानी सहेली आंधी थी। अंत में ओस की बूंद आग में गई थी। सही है या गलत? तो ये गलत है क्योंकि ओस की बूंद अंत में नल में गई थी। पृथ्वी आरंभ में आग के गोले के रूप में थी। सही है या गलत? यह कथन सही है। और अंतिम आपके समक्ष कथन प्रस्तुत कर रहा हूँ, ध्यान से सुनिए। मेरा जन्म अरबों वर्ष पूर्व हाइड्रोजन और ऑक्सीजन की रासायनिक क्रिया के फलस्वरूप हुआ था। यह कथन सही है या गलत? तो विद्यार्थियों, यह कथन बिल्कुल सही है। तो विद्यार्थियों, यह थी मेरी आज की प्रस्तुति। मुझे आशा ही नहीं, पूर्ण विश्वास है कि आपको मेरी यह प्रस्तुति अच्छी तरह समझ आ गई होगी और आपको अच्छी भी लगी होगी। मेरे द्वारा सचित्र उदाहरण सहित प्रस्तुति देने का एक प्रयास किया गया है। मैं अंत में आप सभी का दिल से आभार प्रकट करता हूँ और धन्यवाद करता हूँ।